राज्यसभा के लिए यूपी की 11 सीटों पर हो रहे चुनाव के लिए आज से नामांकन प्रक्रिया की शुरुआत हो चुकी है। नामांकन 31 तक दाखिल किए जाएंगे और बताते कि राज्यसभा में यूपी से 31 सांसद हैं। इनमें से 11 सदस्यों का कार्यकाल 4 जुलाई को समाप्त हो रहा है और 11 सीटों पर होने वाले चुनाव में बीजेपी को 8, एसपी को 3 सीटें मिलना तय माना जा रहा है। वहीं बीजेपी ने 14 प्रत्याशियों के नाम का पैनल केंद्रीय नेतृत्व को भेजने का फैसला किया है और सूत्रों के मुताबिक मौजूदा राज्यसभा सदस्य जफर इस्लाम, शिव प्रताप शुक्ला, जयप्रकाश निषाद के नाम पर यूपी संगठन ने मुहर लगाई है। विधानसभा में बीजेपी गठबंधन के 273 और एसपी गठबंधन के 125 विधायक हैं। वहीं जनसत्ता दल, लोकतांत्रिक और कांग्रेस के 2 और बीएसपी का एक विधायक है।
आने वाले दिनों में सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की मीटिंग है और समय से प्रत्याशियों की सूची आ जाएगी। नामांकन पार्टी के प्रत्याशी करेंगे और सभी भारी बहुमत से जीतेंगे। भारतीय जनता पार्टी के फैसले कार्यकर्ता आधारित होते हैं। उत्तर प्रदेश की कोर कमेटी, इलेक्शन कमेटी नामों पर विचार कर रही है, वो सेंट्रल को भेजेगी, सेंट्रल विचार करेगा और हमारे यहाँ कार्यकर्ता आधारित फैसला शीर्ष नेतृत्व लेता है।
राज्यसभा चुनाव के लिए समाजवादी पार्टी ने कमर कस ली है। समाजवादी पार्टी में राज्यसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों के नामों पर मंथन का दौर जारी है। मौजूदा संख्या बल के हिसाब से समाजवादी पार्टी 3 सदस्यों को राज्यसभा भेज सकती है। ऐसे में पार्टी कारोबारी, पूर्व नौकरशाह और पार्टी के पुराने वफादारों के साथ दूसरे राज्यों के कुछ चेहरों पर भी मंथन कर रही है। सूत्रों से मिली जानकारी में जो 3 नाम सबसे आगे चल रहे हैं उनमें सलीम शेरवानी, आलोक रंजन और कपिल सिब्बल का नाम सबसे आगे बताया जा रहा है। आलोक रंजन उत्तर प्रदेश के पूर्व चीफ सेक्रेटरी रहे हैं और अखिलेश यादव के काफी करीबी माने जाते हैं। कपिल सिब्बल कांग्रेस के बड़े नेता हैं और आजम खां की पैरवी सुप्रीम कोर्ट में की थी।